नमस्कार दर्शकों, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं S P N nine news. और बीती कल यानी कि सात मई को supreme court ने बड़ा फैसला इस केस को लेकर दिया कि इस केस को पठानकोट Transfer किया जाएगा, लेकिन इस केस की सीबीआई जांच नहीं होगी। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि आखिर आ, supreme court ने ये फैसला क्यों दिया, आखिर इसके पीछे की वजह क्यों क्या थी और आखिर सीबीआई जांच की मांग को क्यों ठुकराया और इस केस को Transfer किस आधार किस आधार के मद्देनजर इस केस को jammu कश्मीर से बाहर Transfer किया। बहुत से लोगों के दर्शकों के दिमाग में, जहन में ये सवाल उठ रहा है। तो इस सवाल का जवाब देने के लिए मैं आपके सामने हूँ और मैं आपको बताऊंगी कि आखिर इस केस को Transfer क्यों किया गया है पठानकोट। चलिए बताती हूँ मैं आपको कि इस केस की आखिर जो इस केस को supreme court ने बाहर Transfer करने की जो कल फैसला सुनाया है, बहुत से लोग इसके पक्ष में थे। दीपिका जो कि पीड़ित पक्ष की वकील हैं, उन्होंने कहा था, पीड़ित पक्ष के परी के जो माता पिता हैं उन्होंने कहा था, शुरुआत में सीबीआई जांच की मांग कही थी, लेकिन बाद में वो उन्होंने कहा था कि मैं सीबीआई जांच नहीं चाहता हूं, मैं क्राइम ब्रांच की जांच से संतुष्ट हूं। लेकिन हालांकि जो विरोध में है उनको तगड़ा झटका जरूर लगा। लेकिन आपको फिलहाल बताती हूँ कि आखिर supreme court ने केस Transfer क्यों किया। चलिए आपको दिखाते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर क्यों Transfer हुआ मामला। आमतौर पर जब पीड़ित परिवार अपनी जान को खतरा या अदालती कार्रवाई में दखल का खतरा महसूस करते हैं तो वो सुनवाई को किसी बाहरी जगह पर स्थानांतरित करना कराने की मांग करते हैं। अदालती कार्रवाई को किसी तरह के दबाव से मुक्त करने के लिए के लिए भी मामले की सुनवाई को Transfer किया जाता है। और ऐसे में अब बताते हैं कि ये पहला ऐसा केस नहीं है, इससे पहले भी कई ऐसे केस हो चुके हैं जिन्हें राज्य से बाहर Transfer किया गया है। जिस पर जब मांग की गई तो उसे उन्हें उस केस को राज्य से बाहर किसी और राज्य में Transfer किया गया है। कौन कौन से हैं वो केस मैं आपको बताती हूँ। गुजरात के चर्चित सोहराबुद्दीन शेख एनकाउंटर मामले की सुनवाई मुंबई में हो रही है, क्योंकि गुजरात में सुनवाई को प्रभावित किए जाने की आशंका थी। इस जो ये जो के, ये जो केस की बात की जा रही है, सोहराबुद्दीन शेख एनकाउंटर केस, इसकी जो सुनवाई कर रहे थे वो थे बी एच लोया, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। उनकी मौत को भी संदिग्ध बताया जा रहा है। हालांकि supreme court ने कहा है कि उनकी मौत नेचुरल थी। बी एच लोया के बेटे ने कहा था कि उनकी मौत नेचुरल थी, उस पर किसी प्रकार की सियासत ना की जाए। लेकिन तमाम विरोधी वो लगातार कह रहे हैं कि नहीं, उनकी मौत के उनकी मौत उनकी जो हत्या करवाई गई थी। और इसी सिलसिले में भी बीते दिनों मुंबई के एक जाने माने वकील हैं, वो रिटायर हो चुके हैं और उन्होंने जज, माफी चाहूंगी मैं, जज है वो रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था और उन्होंने कहा था कि बी एस लोया की हत्या करवाई गई थी और अगला नंबर उन्हीं का है। उन्होंने बकायदा, वो जाने माने जज रह चुके हैं लेकिन वो अब रिटायर हो गए हैं, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। सोचिए फिर किस तरह से इस केस ने मोड़ लिया था। खैर अभी मैं मुद्दे पे ही आती हूँ, kathua पे ही। तो ऐसे में ये सोहराबुद्दीन शेख को भी जो केस था उनका, सोहराबुद्दीन शेख का जो इनकाउंटर मामला सामने आया था उसको गुजरात से बाहर Transfer किया गया मुंबई। दूसरा था ये जो वकील है, वकील जो एक्सपर्ट्स जिसपे लीगल एक्सपर्ट जो कहते हैं, वो कहते हैं कि कोई भी मुकदमा एक जिले से दूसरे जिले या राज्य से दूसरे राज्य में तभी Transfer होता है जब कोर्ट को लगता है कि जहां सुनवाई चल रही है वहां हस्तक्षेप किया जा सकता है या केस को प्रभावित किया जा सकता है। और ऐसे में कल supreme court को इस बात ने इस बात को भापा, उन्हें लगा, उन्होंने जब दलीलें सुनी होंगी तो यहाँ पर न्यायपालिका को ये लगा होगा, तो उन्होंने फैसला लेते हुए दीपक मिश्रा जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उनकी उन, उन्होंने ये फैसला देते हुए कहा कि केस को बाहर Transfer किया जाए, लेकिन सीबीआई जांच से उन्होंने इनकार कर दिया है। और और देखिए आगे फिर क्या है इसमें, अधिकतर मामलों में पीड़ित पक्ष supreme court से मामले को Transfer करने की गुहार लगाते हैं और supreme court ऐसे निष्पक्ष स्थान पर मुकदमे को भेज देती है जहां पर अभियुक्त पक्ष कोई दखल ना दे सके। और चर्चित नीतीश कटारा हत्याकांड भी आपको याद होगा, उसमें supreme court ने सुनवाई को गाजियाबाद से दिल्ली Transfer किया था और पंजाब के जाने माने case D G P K P S Gill के मामले को भी supreme court ने पंजाब से दिल्ली भेजा था। और आलोक कुमार हैं जो जो भी एक लीगल एक्सपर्ट हैं, उनका कहना है ज़्यादातर मामलों में पीड़ित पक्ष ही मामले को Transfer करने की याचिका दायर करता है, लेकिन कई बार जांच एजेंसी भी ऐसा कर सकती है। और जैसा कि जो आर जे डी सुप्रीमो है, राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव चारा घोटाले के मामले में जेल की सजा काट रहे हैं, हालांकि अभी बीते दिनों एम्स में भर्ती थे लेकिन अब उनको ले जाया गया है। तो ऐसे में उनका उनका केस भी सीबीआई ने Transfer करने की मांग की थी क्योंकि उन्हें लगता था कि लालू बिहार में जांच को प्रभावित कर सकते हैं। दो कंडीशन में, या तो यहाँ पे पीड़ित पक्ष जो है सर्वाइवर है वो खुद कहे जाके कोर्ट में कि केस को Transfer किया जाए, या फिर जैसे कि लालू के केस की जांच सीबीआई कर रही थी, सीबीआई ने कहा कि केस को Transfer किया जाए। चलिए ये मैंने आपको बता दिया कि आखिर केस को supreme court ने Transfer क्यों किया, क्या इसके पीछे अहम वजह थी। अब बताते हैं हम आपको कि आखिर इस केस में हुआ क्या क्या था जब से ये घटना घटित हुई है kathua कांड को लेकर। चलिए आपको दिखाते हैं, मैं कैमरा पर्सन से कहूंगी थोड़ा फोकस करें, वो मामले में कब क्या हुआ है वो आप देखिए। jammu and kashmir सरकार ने तेईस जनवरी दो हज़ार अठारह को मामले की जांच राज्य पुलिस की क्राइम ब्रांच को सौंप दी। क्राइम ब्रांच ने बीती दस फरवरी को एक special police officer Deepak Khajuria को गिरफ्तार किया। दीपक खजूरिया की गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने अब तक आठ लोगों को गिरफ्तार किया है। क्राइम ब्रांच ने दस अप्रैल को इस मामले में kathua की अदालत में आरोप पत्र दाखिल किया था। आरोप पत्र दाखिल करते समय kathua के कई वकीलों ने अदालत के बाहर हंगामा किया। पुलिस को आरोप पत्र दाखिल करने से रोकने की उन्होंने कोशिश की।
तीसरा है, आरोप पत्र दाखिल होने के बाद अदालत ने मामले की सुनवाई के लिए अठारह अप्रैल की तारीख दी। ये छठा घटनाक्रम है। फिर उसके बाद हुआ, क्राइम ब्रांच ने अपने आरोप पत्र में लिखा कि पहली बच्ची का अपहरण किया गया, उसे नशीली दवाएं खिलाई गई, कई दिनों तक उसके साथ गैंगरेप किया गया। फिर क्राइम ब्रांच ने और कहा, क्या कहा है, बच्ची को कई दिनों तक इलाके के मंदिर में रखा गया, बाद में उसकी हत्या कर दी गई। सोलह जनवरी को हिंदू एकता मंच नाम के एक संगठन ने kathua में वकीलों के समर्थन में रैली निकाली, जिसमें बीजेपी के स्थानीय विधायक राजीव जसरोटिया और दूसरे नेता भी शामिल थे, यानी कि लाल सिंह और चंद्रप्रकाश गंगा। बीती पांच अप्रैल को इस पूरी घटना के कथित मास्टरमाइंड सांझीराम ने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण किया। बीती तेरह अप्रैल को बीजेपी के दो मंत्री लाल सिंह और चंद्रप्रकाश गंगा ने पार्टी से इस्तीफा दिया। अठारह अप्रैल को पहली सुनवाई में क्राइम ब्रांच से कहा गया सभी आरोपियों को आरोप पत्र की कॉपी दी जाए। Supreme Court ने इस मामले की सात मई की तारीख मुकर्रर की और कल यानी बीते कल सात मई था, उन्होंने फैसला दिया Supreme Court ने। और पीड़ित परिवार ने Supreme Court में याचिका दाखिल दाखिल कर केस कोर्ट का ट्रायल जम्मू और कश्मीर से बाहर कराने की मांग की थी। अब जम्मू और कश्मीर सरकार ने Supreme Court को Supreme Court को राज्य से बाहर केस Transfer न करने का अनुरोध किया। राज्य सरकार की दलील है कि क्राइम ब्रांच मामले की जांच सही तरीके से कर रही है। अभियुक्तों के परिवार वाले मामले की सीबीआई जांच की मांग करते आए हैं, यानी जो आरोपी हैं, और सीबीआई जांच की मांग का समर्थन हिंदू एकता मंच भी कर रहा है। राज्य की mehbooba mufti ने शुरू से ही इस मामले में सीबीआई जांच से इनकार किया है। और बकरवाल समुदाय की jammu कश्मीर में कुल आबादी छह बारह लाख है। बकरवाल समुदाय खाना बदोश लोग होते हैं जो छह महीने सर्द वाले इलाके कश्मीर में रहते हैं और छह महीने गर्म वाले इलाके जम्मू में रहते हैं। ये सारा घटनाक्रम है। बकरवाल समुदाय से ही ताल्लुक रखती थी परी, जो आठ साल की मासूम पीड़िता थी, जिसके साथ जघन्य अपराध किया गया, जिसका गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया सांझीराम और उसके साथ उसका बेटा और उसका भतीजा और उसमें जो पुलिसकर्मी शामिल थे वो सब। सांझीराम ने कबूल किया कि हाँ मैंने मरवाया पीड़िता को, लेकिन सांझीराम ने ये भी कहा कि आ, उसने इस चीज़ को इसलिए किया क्योंकि उसमें उसका भतीजा और साथ में उसका बेटा इन्वॉल्व हो गया था, इसलिए उसको ये कदम उठाना पड़ा। कुल मिला के उसने अपने यहाँ पर अपना जो है बयान, अपना जुर्म कबूल कर लिया। अब यहाँ पर बात करते हैं बकरवाल समुदाय की, क्योंकि बकरवाल समुदाय से कहा जाता है कि उनको चिढ़ थी, वो उनको भगाना चाहते थे और ऐसे में उन्होंने यहाँ पे सहारा लिया एक मासूम बच्ची का, एक परिवार की मासूम बच्ची का सहारा लिया और उसके उसकी बच्ची को मारकर उन्होंने उनके समुदाय में खौफ का खौफ फैला दिया और फिर ऐसे में बकरवाल समुदाय वहां से हट गया। अब वो दोबारा वहां नहीं आना चाहते। हालांकि हाल ही में अभी पीड़िता की मां का बयान आया था और मां ने ये कहा था कि अगर आरोपी छूट गए तो हमें भी नहीं छोड़ेंगे और हमें भी मार डालेंगे। तो सोचिए किस तरह से माता पिता में भी अभी इस वक्त अपने बच्चों को तो, अपनी एक बेटी को तो खो ही चुके हैं वो। अब ऐसे में उन्होंने कहा था कि मेरे दो और बच्चे हैं, तो ऐसे में मैं नहीं चाहती कि मेरे मेरे दो बच्चे और मेरे पे भी कोई आँच आए, क्योंकि हम अपनी बेटी को ही अभी तक भूल नहीं पाए जो उसके साथ गंदा काम हुआ है, और हम नहीं चाहते कि अब ऐसा हम इस बात के फिर से शिकार हो, हमें फिर से वो दर्द, वो उस उस दौर से गुजरना पड़े।
ये पूरा था मामला। अब ऐसे में ये देखना है कि अब जो Supreme Court ने मामला Transfer कर दिया है, अब इसमें आगे जो दोनों पक्ष हैं, आरोपी पक्ष हैं जो और जो पीड़ित पक्ष है, किस तरह से अपनी दलीलें देते हैं Supreme Court में, और ऐसे में क्या क्या होता है इस मामले में आगे देखा जाएगा। और जब केस Transfer कर दिया है तो अब देखना होगा कि आगे और क्या क्या इस मामले में मोड़ आते हैं। लेकिन कुल मिलाकर अब तो यहाँ पे आरोपियों का तो पूरा ही पूरा कहीं ना कहीं सु, आ, Supreme Court के फैसले ने उनकी पूरी मंशा पे ही पानी फेर दिया है, क्योंकि वो लगातार शुरुआत से ही C B I C B I C B I रट रहे थे, लेकिन वहाँ पे सीबीआई पे ही सीबीआई जांच पे Supreme Court ने पूरे तरह से साफ कर दिया है कि सीबीआई जांच नहीं होगी। अब ऐसे में देखना है कि अब क्राइम ब्रांच की चार्जशीट पे जो सवाल खड़े हो रहे हैं उसका क्या होगा। फैक्ट एंड फाइंडिंग कमेटी जिसने रिपोर्ट दाखिल की है, बीते दिन जितेंद्र सिंह को रिपोर्ट सौंपी है, राजनाथ सिंह से मिली है मोनिका अरोड़ा, अब उस रिपोर्ट का भी क्या होगा और क्या वाकई क्या वाकई जितने भी आरोपी बनाए गए हैं क्या वो उसमें से कुछ, मैं आरोपियों का समर्थन नहीं कर रही हूँ, लेकिन हाँ उसमें जो आरोपी हैं क्या वाकई उन पे उतने आरोप तय होते हैं, इसके इस इस पे विश्वास कैसे किया जाएगा, ये भी अपने आप में सवाल है, क्योंकि हमें एक पक्ष नहीं देखना है, हमें दोनों पक्ष देखने हैं। और न्यायपालिका हमेशा सबूतों के आधार पर न्याय देती, कभी भी इमोशनली न्याय नहीं देती है। तो ऐसे में एस I T की चार्जशीट चार्जशीट पे जो सवाल खड़े हुए हैं उस पर कौन बात करेगा, उस पर भी तो बात करनी पड़ेगी। हम देखते हैं आगे क्या होता है घटना, आगे क्या होता है kathua कांड में। तो दर्शकों आज की ये बड़ी अपडेट, कल फिर से मैं आपके सामने लेकर आऊंगी kathua कांड से कोई जुड़ी कोई बड़ी अपडेट, लेकिन तब तक के लिए नमस्कार।